हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। और आप देख रहे हो अपना चैनल Harsh kisan। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे सरसों में सिंचाई पानी का सही समय और कितनी मात्रा में खाद डालते हैं। आइए जानते हैं। फसल में सही समय पर सिंचाई करने से पौधे की जड़ें तना मजबूत होता है, ज़्यादा फुटाव, ज़्यादा कल्ले, अधिक शाखाएं निकलती हैं। छोटी अवस्था में सिंचाई करने पर फसल में पीलापन आ जाता है। ज़्यादा समय बाद सिंचाई करने से फसल की बढ़वार ग्रोथ रुक जाती है और पौधे काले पड़ने शुरू हो जाते हैं। खेत में टाकरे खापरे पड़ने लग जाते हैं। खेत में कहीं-कहीं पर फसल कमज़ोर रह जाती है। इसीलिए सही समय पर फसल को पानी देना बेहद ज़रूरी है। सरसों में पानी बिजाई के एक महीने बाद ही देना चाहिए। 30 दिन से 40 दिन तक फसल की अवस्था को, कंडीशन को देखकर सिंचाई करनी चाहिए। फसल अगर सही ग्रोथ पर है तो सिंचाई थोड़ी लेट कर सकते हैं। अगर पौधे ज़्यादा मुरझा रहे हैं तो थोड़ी जल्दी सिंचाई करनी चाहिए। सरसों में सिंचाई करने का जो सही समय है वो 30 दिन माना जाता है। सिंचाई करने से पहले सरसों की निराई गुड़ाई ज़रूर करें, यानी कि फसल से खरपतवार निकाल कर ही फसल को खाद पानी देना चाहिए, नहीं तो खरपतवार खाद को खींच लेती है, जिससे पूरा खाद पानी फसल को नहीं मिल पाता। आइए जानते हैं सरसों में पानी के साथ कौन-कौन सी खाद कितनी मात्रा में देनी चाहिए। सबसे पहले ये देखना ज़रूरी है कि आपने सरसों की बिजाई के समय कौन-कौन सी खाद कितनी मात्रा में डाली थी, जैसे डीएपी, एसएसपी, पोटास, जिंक, सल्फर, यूरिया। आइए अब जानते हैं क्या पहली सिंचाई के साथ डीएपी और सल्फर डाल सकते हैं। अगर आपने बिजाई के साथ डीएपी, सल्फर नहीं डाली थी तो पहली पानी के साथ डाल सकते हैं। मात्रा 30 केजी यूरिया के साथ 20 केजी डीएपी और 2 केजी सल्फर 80% डब्ल्यूडीजी।
सल्फर तेल की मात्रा को बढ़ाती है, फसल को सर्दी से बचाती है, पीलापन दूर करती है। अगर बिजाई के समय सल्फर डाल रखी है तो अब केवल यूरिया डाल सकते हैं। अगर फसल कमज़ोर है तो यूरिया के साथ माइक्रो राजा या सागरिका जैसी खाद ज़रूर डालें। ये खाद फसल को संपूर्ण पोषण देने का काम करती हैं, क्योंकि इनमें पौधे के विकास के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व मौजूद रहते हैं। इसके अलावा नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास की पूर्ति के लिए एन पी के उन्नीस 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 या एन पी के बीस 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 का स्प्रे से भी सरसों में ज़बरदस्त बढ़वार देखने को मिल सकती है। तो किसान भाइयों, आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताएं और वीडियो को किसान हित में शेयर करना ना भूलें। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक सही समय से पहुंच सके। नमस्कार किसान भाइयों।